नमस्कार, इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ भावना नैयर और मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी बीना सिंह, जो आप तक सांकेतिक भाषा में खबरें प्रस्तुत करेंगी। शुरुआत सुर्खियों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूपी के संभल में कल्कि धाम मंदिर में रखेंगे नींव। प्रधानमंत्री एक जनसभा को भी करेंगे संबोधित। चंडीगढ़ में केंद्र और किसान प्रतिनिधियों के बीच बातचीत रही सकारात्मक। सरकार ने दाल समेत चार फसलों पर पांच साल एमएसपी की गारंटी का दिया प्रस्ताव। वहीं किसानों ने प्रस्ताव पर सहमति के बाद फैसला लेने की कही बात। संदेशखाली मामले में कलकत्ता हाईकोर्ट आज फिर करेगा सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट में भी महिला शोषण की जांच पश्चिम बंगाल से बाहर कराने की अपील पर होगी सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट में आज अहम मामलों पर होगी सबकी नजर। महाराष्ट्र के शरद पवार गुट की याचिका के साथ साथ चंडीगढ़ मेयर चुनाव मामले पर भी होगी सुनवाई। और खेल की खबरों में गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के चौथे संस्करण का आज होगा आगाज। प्रधानमंत्री खिलाड़ियों को देंगे वीडियो संदेश। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर करेंगे शिरकत। अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तर प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। प्रधानमंत्री संभल जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास करेंगे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री श्री कल्कि धाम मंदिर के मॉडल का अनावरण और सभा को संबोधित भी करेंगे। इसका निर्माण श्री कल्कि धाम निर्माण ट्रस्ट द्वारा किया जा रहा है, जिसके अध्यक्ष आचार्य प्रमोद कृष्णम हैं। इस कार्यक्रम में कई संत, धार्मिक नेता और अन्य गणमान्य लोग शामिल होंगे।
इसके बाद प्रधानमंत्री यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 के दौरान प्राप्त निवेश प्रस्तावों के चौथे ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह में पूरे उत्तर प्रदेश में 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक लागत की 14,000 परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। ये परियोजनाएँ विनिर्माण, नवीकरणीय ऊर्जा, आईटी और आईटीईएस, खाद्य प्रसंस्करण, आवास और रियल एस्टेट, आतिथ्य एवं मनोरंजन और शिक्षा जैसे क्षेत्रों से संबंधित है। इस कार्यक्रम में लगभग 5000 प्रतिभागी भाग लेंगे, जिनमें प्रसिद्ध उद्योगपति, शीर्ष वैश्विक और भारतीय कंपनियों के प्रतिनिधि, राजदूत और उच्चायुक्त और साथ ही अन्य गणमान्य अतिथि शामिल होंगे। बढ़ते अगली खबर की ओर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज से 23 फरवरी तक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की यात्रा पर रहेंगी। राष्ट्रपति आज शहीद स्तंभ पर माल्यार्पण करेंगी और सेल्युलर जेल परिसर और संग्रहालय का दौरा करेंगी। साथ ही वह पोर्ट ब्लेयर में डॉक्टर बी आर अंबेडकर प्रौद्योगिकी संस्थान जाएँगी और अपने सम्मान में आयोजित भोज में शामिल होंगी। मंगलवार को राष्ट्रपति इंदिरा पॉइंट और कैंपबेल खाड़ी भी जाएँगी। वे सुभाष चंद्र बोस द्वीप भी जाएँगी और लाइट एंड साउंड शो देखेंगी। बुधवार को राष्ट्रपति पोर्ट ब्लेयर में राजनिवास में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की पीवीटीजी के सदस्यों से बातचीत करेंगी। इसी दिन राष्ट्रपति राधानगर बीच पर सैनिकों का प्रदर्शन देखेंगी। अब खबर किसान आंदोलन से जुड़ी हुई। चंडीगढ़ में केंद्र सरकार और किसान प्रतिनिधियों के बीच चौथे दौर की बैठक हुई। दोनों पक्षों के बीच हुई बातचीत काफी सकारात्मक रही। बैठक में सरकार ने किसानों के सामने प्रस्ताव रखा है कि अगर हरियाणा और पंजाब के किसान क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन करते हैं और मक्का, कपास, उड़द और अरहर की खेती करते हैं तो सरकार इन चार फसलों पर गारंटी देगी कि अगले पांच सालों तक NAFED और NCCF के माध्यम से उनकी फसल को MSP पर खरीदा जाएगा। वहीं किसानों ने प्रस्ताव पर सहमति के बाद फैसला लेने की बात कही है। केंद्रीय मंत्रियों ने भी NAFED और NCCF से चर्चा करने की बात कही है। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि वार्ता नए विचारों और नई सोच के साथ दोनों पक्षों के बीच हुई है। प्रधानमंत्री हमेशा किसानों के हितों की बात सोचते हैं। पीएम फसल बीमा योजना और किसान सम्मान निधि के माध्यम से किसानों को बड़ी मदद दी गई है। यूनियन के प्रतिनिधियों ने कुछ ऐसे विषय सामने रखे जिसमें लगभग सहमति से पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ इनोवेटिव सुझाव दिए गए, जिसमें पंजाब का भी लाभ होगा और हरियाणा के किसानों का भी लाभ होगा।
पश्चिम बंगाल के संदेशखाली में महिलाओं के शोषण के मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। वकील अलख श्रीवास्तव ने पीआईएल दाखिल कर मांग की है कि जांच और मुकदमा राज्य के बाहर ट्रांसफर हो। सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में सीबीआई या एसआईटी जांच हो। मणिपुर की तरह तीन जजों की कमेटी जांच करे। पीड़ितों को मुआवजा और लापरवाही के दोषी पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की मांग भी की गई है। वहीं कलकत्ता हाईकोर्ट संदेश खाली मामले पर आज फिर से सुनवाई करेगा। इस बीच संदेश खाली हिंसा मामले में महिलाओं का टीएमसी नेता के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जारी है। महिलाओं ने टीएमसी नेता पर यौन उत्पीड़न धमकाने का आरोप लगाया है। महिलाओं ने एक बैनर उठा रखा था जिस पर कार्टून के जरिए उनके दर्द को दर्शाया गया था। सुप्रीम कोर्ट में आज अहम सुनवाई का दिन है। उच्चतम न्यायालय आज शरद पवार गुट की याचिका पर सुनवाई करेगा, जिसमें अजीत पवार के नेतृत्व वाले गुट को असली एनसीपी घोषित करने के आदेश को चुनौती दी गई है। चुनाव आयोग ने 6 फरवरी को घोषणा की थी कि अजीत पवार गुट ही असली एनसीपी है। आयोग ने अजीत के नेतृत्व वाले गुट को पार्टी का चुनाव चिन्ह घड़ी भी आवंटित किया था। वहीं चंडीगढ़ मेयर चुनाव मामले पर भी आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा। अदालत चंडीगढ़ मेयर चुनाव के रिटर्निंग ऑफिसर अनिल मसीह पर लगे आरोपों पर सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट आप कांग्रेस गठबंधन के मेयर पद के उम्मीदवार रहे कुलदीप कुमार की याचिका पर सुनवाई करेगा। कुलदीप कुमार ने पीठासीन अधिकारी अनिल मसीह पर मतगणना के दौरान धोखाधड़ी और जालसाजी के आरोप लगाए थे। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में निर्वाचन अधिकारी की तरफ से धांधली के आरोप पर सुप्रीम कोर्ट ने 5 फरवरी को सख्ती दिखाई थी और चुनाव का वीडियो देखने के बाद सीजेआई ने कहा था कि अधिकारी मतपत्र कैसे खराब कर सकते हैं, उस पर मुकदमा चलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जरूरत लगी तो फिर चुनाव कराए जाएंगे। अभी मतपत्र और मतदान का वीडियो हाईकोर्ट को सौंप दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने निर्वाचन अधिकारी को व्यक्तिगत रूप से पेश होकर अपने आचरण पर सफाई देने को भी कहा था और 19 फरवरी की तारीख तय की थी। चंडीगढ़ में आम आदमी पार्टी के पार्षद पूनम देवी, नेहा मुसावट भाजपा में शामिल हो गए हैं और गुरचरण काला की घर वापसी हुई है। तीनों पार्षदों का भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण सूद के साथ पार्टी के पटके पहनाकर भाजपा में स्वागत किया। इस अवसर पर विनोद तावड़े ने कहा कि तीनों पार्षदों को भाजपा में पूर्ण मान सम्मान मिलेगा और महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी जाएगी। इस बीच सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से पहले चंडीगढ़ के मेयर मनोज सोनकर ने इस्तीफा दे दिया है।
और अब अंतर्राष्ट्रीय खबरें। अमेरिका ने हूती विद्रोहियों पर कार्यवाही की है। लाल सागर में बढ़ते तनाव के बीच अमेरिका ने यमन में हूती नियंत्रित क्षेत्रों पर पाँच हमले किए। यूएस सेंट्रल कमांड ने कहा कि अमेरिका ने तीन मोबाइल एंटी शिप क्रूज मिसाइलों, ड्रोन और एक मानव रहित पानी के नीचे जहाज यूयूवी पर हमला किया है। अमेरिका ने कहा कि हूती विद्रोहियों पर हमला उस समय किया गया जब हूती के जहाजों ने अमेरिकी नौसेना के जहाजों के लिए खतरा दिखाया। अमेरिका ने कहा कि नौसेना की ये कार्रवाई नेविगेशन की स्वतंत्रता की रक्षा करेगी। वहीं ईरान समर्थित हूती समूह की ओर से अमेरिकी कार्रवाई पर अभी तक कोई टिप्पणी नहीं आई है। खेल से जुड़ी खबरों में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का उद्घाटन आज गुवाहाटी के सरुसजाई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में होगा। उद्घाटन समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खिलाड़ियों को वीडियो संदेश देंगे। वहीं केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा खेलों के उद्घाटन समारोह में शिरकत करेंगे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के चौथे संस्करण में देश भर से 200 विश्वविद्यालयों के करीब 4500 एथलीट विभिन्न खेलों में हिस्सा लेंगे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई खेलो इंडिया पहल का एक हिस्सा है, जिसका उद्देश्य देश भर में जमीनी स्तर पर खेल प्रतिभा को तलाशना और खेलों को बढ़ावा देना है। इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और मेरी सहयोगी बीना सिंह के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। DD News पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नमस्कार।